बार्मेजले के रास्टे राजमार्ग पर पच्पद्रा में संसकार वेली के पास शुकरवार देर शाम एक ट्रैलर और बस में जबर्दस भिडन्त हो गई इस हाथसे में बस में सवार एक दरजन सधी के अपत्री घायल हो गए अपत्र बार्मेजले के पच्पद्रा थाना शेत्र के रास्टी राजमार्ग पर संसकार वेली के पास अनियन्तरित निजी बस ट्रेलर से टाक्रापल्टी खा गई इस हाथसे में बस में सवार करीब 15 लोग खायल हो गए हापसे की सूचना मिलने पर पहुंची पचपद्रा एवं पाटोदी की 108 एम्बुलेंस एवं अन्य वहानों से घायलों को इलाज के लिए बालुतरा के नहाटा स्पिताल और पचपद्रा के स्वास केंद्र ले जाया गया है जान का अपचार शुरू हुआ दुगटना के बाद राजमार्ग पर वहानों की लंबी कतार लग गई वहीं पचपद्रा पोलिस ने मौके पर पहुंच कर यातायात बहाल करवाया जानकारी के अनुसार सवारियों से भरी निजीबा शुक्रवार शाम जोटपूर से पचपद्रा की ओर आ रही थी इस दोरान राश्टी राजमार्ग पर पचपद्रा सरहद में संसकार रैली स्कूल के समेप बस के पईये का एक्सल तूटने से बस अन्यंतित होका सामने से आ रहे ट्रेलर से टकराते हुए पलट गई बस पलटते ही लोगों के चीखने चनाने की अवाज पर कोहराम मच गया दुर्गटना में रगुवीर सिंग पूत्र रविंदर सिंग, पृतिका कवर पत्नी रगुवीर सिंग, हर्चंद पूत्र फूलाराम निवासी बालुत्रा, राखी पत्नी गंश्याम सिंग निवासी पचपद्रा, पदमाराम पूत्र खेमाराम निवासी कूपलिया, गु पप्पु कुमार पुत्र महेश निवासी पटना विहार, शानो पुत्र सुपदेव निवासी बलिया विहार, कैलाश पुत्र जगदीश निवासी बालोत्रा, घंश्याम पुत्र मुकनाराम निवासी पचवद्रा, धर्मेश मेवाडा पुत्र नेमीचंद निवासी बालोत शुरु की है